हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? NKS learning campus में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। और आप लोगों के बीच में आज हम एक नया टॉपिक लेकर आए हैं, जहां से लोगों के बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं और क्वेश्चन गलत भी हो रहे हैं। क्वेश्चन बहुत पूछे जा रहे हैं, गलत भी कर रहे हैं। तो हम बताने जा रहे हैं कि खनिज कैसे पढ़ा जाए। तो जीएस में वास्तव में जैसे खनिज है, जनसंख्या नगरीकरण है, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आज हम कुछ खनिज के विषय में बता रहे हैं। तो खनिज के बाद हम लोग इसके बाद चलेंगे जनसंख्या नगरीकरण। तो जनसंख्या नगरीकरण खनिज अगर आप पढ़ लेते हैं तो यहाँ से करीब आठ से दस क्वेश्चन आपको श्योर मिलेंगे, ठीक है। तो खनिज वास्तव में क्या-क्या पढ़ना है, जैसे अभी क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत में सर्वाधिक कोयला उत्पादन, अगर भारत में पूछ दिया जाए भारत में सर्वाधिक कोयला उत्पादन, सर्वाधिक कोयला उत्पादन कहाँ पर होता है? देखो एक दोनों चीजें आती हैं, एक आता है उत्पादन और एक आता है भंडार। तो दोनों चीज याद रखना। अगर नहीं मालूम है तो एक चीज याद ध्यान रखना कि कम से कम दो से तीन क्वेश्चन याद रखना। जैसे कोयला उत्पादन में डाटा चेंज हुआ है, क्या हो गया अब है कि अब छत्तीसगढ़ आ गया है। जैसे छत्तीसगढ़ आता है, छत्तीसगढ़ बाद क्या आता है? झारखंड आता है। और झारखंड के बाद क्या आता है तुम्हारा? झारखंड के बाद उड़ीसा। अगर तीन मालूम है और फिर इसके बाद एमपी आता है। अगर देखो एक दो तीन तक मालूम है तब भी क्वेश्चन निकल आता है। तो याद रखना अगर तीन यहां तक आप लोग अगर कर लेंगे तब भी क्वेश्चन निकल आएगा। तो ये चीज याद रखना कि कम से कम तीन चीज आना चाहिए। और भंडार में, अब भंडार में देखो झारखंड हो जाएगा, झारखंड भंडार में क्या हो जाएगा? झारखंड हो जाएगा। फिर इसके बाद क्या होगा? उड़ीसा हो जाएगा। अगर यहां पर तुम दो क्वेश्चन अगर कर लो कि झारखंड और उड़ीसा भंडार में, तब भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो ये चीज याद रखना। इसके बाद अगर ये आता है कि कोयला के बाद लिग्नाइट कोयला भी पूछा गया था कि लिग्नाइट कोयला, अगर ये पूछा जाए लिग्नाइट कोयला, ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया लिग्नाइट कोयला, तो लिग्नाइट कोयला में पूछा गया था, तो याद रखना इसको तमिलनाडु लगा के आएंगे। क्या लगाएंगे? तमिलनाडु लगाएंगे। लिग्नाइट कोयला में क्या लगाएंगे? तो तमिलनाडु लगा कर आएंगे। और तमिलनाडु के बाद गुजरात है और राजस्थान है, गुजरात है और राजस्थान है। तो याद रखना ये तीन अगर मालूम है तो क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। तो लिग्नाइट में तमिलनाडु, गुजरात और राजस्थान। तो ये तीन उत्पादन में है। इसके बाद अगर पूछा जाए सोना उत्पादन में कौन सा है, तो सोना अगर पूछा जाए कि भारत में सर्वाधिक सोना कहाँ मिलता है, सोने उत्पादन में अगर पूछा जाए सोना, तो याद रखना सोना में सर्वाधिक कर्नाटक है। कर्नाटक के बाद क्या आता है? राजस्थान आता है। तो सोना कर्नाटक है, फिर राजस्थान है। तो इस तरीके से क्वेश्चन याद रखना मित्रों कि सोना भी बहुत पूछा गया। इसके बाद लोहा की बात करते हैं कि लोहा उत्पादन में सर्वाधिक कौन है, तो उड़ीसा और छत्तीसगढ़ है। लोहा उत्पादन की बात करते हैं तो लोहा, ध्यान देना कि लोहा उत्पादन में कौन है, तो लोहा उत्पादन में याद रखना कि उड़ीसा है। लोहा उत्पादन में कौन है? उड़ीसा है। तो उड़ीसा कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि उड़ीसा है, छत्तीसगढ़ है, और कौन है? छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़, और इसके बाद झारखंड आता है। ये तीन हैं तुम्हारे लोहा उत्पादन में, ठीक है। तो झारखंड यानी कि झारखंड, ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो मित्रों ये याद रखना कि झारखंड को है, ये यहाँ पर झारखंड जो है कई बार पूछा भी गया है, तो झारखंड, ठीक है। अब झारखंड की बात करते हैं कि झारखंड बिहार से कब अलग हुआ था, तो एक सूत्र याद रखना, एक नौ पंद्रह, तो पंद्रह नवंबर दो हज़ार को हमारा झारखंड बिहार किससे अलग हुआ था? बिहार से अलग हुआ था, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। तो यहाँ से क्वेश्चन भी पूछा गया। इसके बाद अगर पूछा जाता है चांदी उत्पादन में सर्वाधिक कौन है उत्तर प्रदेश, चांदी अगर पूछा जाए तो चांदी उत्पादन में कौन है, तो चांदी उत्पादन में राजस्थान है, और इसके बाद कर्नाटक आता है, तो कर्नाटक को लगाएंगे। अगर यही चीज़ हमारा अगर ये पूछा जाए कि हीरा उत्पादन कहाँ पर है, तो हीरा, तो हीरा का लगाना कि एमपी है, और एमपी में पन्ना है, और इसके बाद कौन सा आता है, एमपी के बाद अगर पूछा जाए तो आंध्र प्रदेश आता है। तो हीरा उत्पादन में ये चीज़ याद रखना, ठीक मित्रों। अब <clears throat> इसके बाद और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि सर्वाधिक प्राकृतिक गैस, जब प्राकृतिक गैस की बात करेंगे तो प्राकृतिक गैस का असम लगा के आना, प्राकृतिक गैस सर्वाधिक कहाँ मिलती है, तो उत्पादन है तो असम है। कौन है? असम। तो कौन सा है? असम है। असम के बाद कौन सा आता है? ध्यान देना कि असम में सबसे ज़्यादा प्राकृतिक गैस की बात करते हैं तो असम तो सबसे ज़्यादा है ही, इसके बाद गुजरात आ जाता है, आंध्र प्रदेश आ जाता है। कौन आता है? गुजरात आता है और आंध्र प्रदेश भी आता है। ये चीज़ याद रखना, आंध्र प्रदेश। और तंबाकू उत्पादन में अगर देखा जाए, एक चीज़ और ध्यान देना, यही तंबाकू उत्पादन में भी है आंध्र प्रदेश, और यही अंडा उत्पादन में भी बात यही करें तो यही ज़्यादा है।
ठीक है, तो ये चीज़ इस तरीके से हमें पढ़ना है। अगली वीडियो में आप लोगों के बीच में फिर पुनः हम मिलेंगे। जब तक के लिए आज यहीं तक रखते हैं, फिर मिलते हैं आपको।